आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर प्रश्न पूछा गया कि प्राथमिक एमीन के संश्लेषण में गेब्रियल थैली गेब्रियल थैलियामाइड संश्लेषण को प्राथमिकता क्यों दी जाती है? ये हमें यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, तो दोस्तों हमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हमें इसका कारण स्पष्ट करना है कि ऐसा क्यों किया जाता है। तो हम जानते हैं दोस्तों कि जो हमारा गेब्रियल थैलेमाइड अभिक्रिया है, तो ये हमारा गेब्रियल गेब्रियल थैलेमाइड थैलीमाइड संश्लेषण या फिर हम इसे अभिक्रिया के तौर पर जानते हैं। ये जो हमारी अभिक्रिया है इसमें शुद्ध एमीन, शुद्ध प्राथमिक एमीन, इसमें शुद्ध प्राथमिक एमीन, प्राथमिक एमीन बिना सेकेंड डिग्री, बिना थर्ड डिग्री एमीन के मिलावट के हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। ठीक है, तो हमें ये जो शुद्ध प्राथमिक एमीन है यह बिना, यह बिना सेकेंड डिग्री ऑफ एमीन, ठीक है, सेकेंड डिग्री ऑफ एमीन तथा third degree of amine, third degree of amine के मिलावट के मिलावट से मिलावट के बिना हमें यहाँ पर क्या होता है, देता है। ठीक है, ये जो हमें शुद्ध प्राथमिक एमीन प्राप्त हुआ है ये, इसके लिए हम क्या करते हैं, प्रथम डिग्री ऑफ एमीन संश्लेषण में इसको प्राथमिकता दी जाती है। ठीक है, इसलिए इसलिए फर्स्ट डिग्री ऑफ एमीन, ठीक है, जिसे हम प्राथमिक एमीन कहते हैं, फर्स्ट डिग्री ऑफ एमीन के लिए हम इस संश्लेषण में इस प्राथ-, इस प्राथमिकता को दी जाती है, इस प्राथमिकता दी जाती है। ठीक है, और यही दोस्तों मैं प्रश्न में पूछा गया था कि प्राथमिक एमीन संश्लेषण में, प्राथमिक एमीन के संश्लेषण में गेब्रियल थैलेमाइड संश्लेषण को प्राथमिकता क्यों दी जाती है, क्योंकि दोस्तों इस संश्लेषण की क्रिया में हमें सेकेंड डिग्री ऑफ एमीन और थर्ड डिग्री ऑफ एमीन के मिलावट के बगैर हमें यहाँ पर शुद्ध प्राथमिक एमीन प्राप्त होता है। ठीक है, यही इसका क्या है, मुख्य कारण है जो कि हमें प्रश्न में पूछा गया था।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।